दोस्तों, मैं रितेश कुमार उपाध्याय मेरे YouTube channel Ritesh LIC advisor में आपका हार्दिक स्वागत करता हूं। प्यारे साथियों, आज की अपनी इस वीडियो में हम जानेंगे कि BSA और ASA क्या होता है। तो यदि आप इस जानकारी को चाहते हैं तो फिर इस वीडियो को आखिरी तक ध्यान से देखते रहें। तो चलिए सबसे पहले हम समझते हैं कि BSA क्या होता है। सपोज that कि आपने क्लाइंट को पांच लाख रुपए का कोई बीमा पॉलिसी समझाया, तो यह जो पांच लाख रुपए की आप बीमा पॉलिसी समझा रहे हैं, उसकी प्रीमियम जो बता रहे हैं, यह जो पांच लाख रुपए है यह उस पॉलिसी का BSA है, यानी कि बेसिक सम इंश्योर्ड है। यदि इसको और आसान तरीके से समझना हो तो आप इसको इस तरह से समझ सकते हैं कि जैसे आप प्रपोजल फॉर्म भरते हैं, प्रपोजल फॉर्म को भरते समय जो बीमा धन का ऑप्शन होता है वहां पर जो अमाउंट आप लिखते हैं, यानी जो बीमा धन आप लिखते हैं वह उस पॉलिसी का बेसिक सम इंश्योर्ड माना जाता है। अब बारी आती है ASA की। ASA का जो फुल फॉर्म है यह होता है एक्चुअल सम इंश्योर्ड। एक्चुअली है क्या कि जब आप किसी ग्राहक को कोई पॉलिसी सेल करते हैं तो जो उसका रिस्क कवर होता है वह सिर्फ बीमा धन के बराबर नहीं होता। जैसे कि आपने कई पॉलिसियों में यह देखा होगा कि यदि ग्राहक की मृत्यु हो जाती है तो मृत्यु की कंडीशन में वह जो पॉलिसी है किस तरह से पेमेंट करती है। वहां पर यही लिखा होता है ना कि यदि ग्राहक की मृत्यु पॉलिसी अवधि से पहले हो जाती है तो सम इंश्योर्ड ऑन डेथ का पेमेंट किया जाता है। अब वहां पर अधिकतम पॉलिसियों में आपने देखा होगा तो तीन कंडीशन दी होती है। मतलब लिखा यह होता है कि सम इंश्योर्ड ऑन डेथ किसको कहते हैं, मूल बीमा धन का 125% होना चाहिए, या तो ग्राहक जो साल में प्रीमियम जमा कर रहा है उसका सात गुना होना चाहिए, या फिर तीसरी कंडीशन दी हुई होती है कि क्लाइंट ने उस समय तक, यानी जिस समय उसकी डेथ हो रही है उस समय तक क्लाइंट ने जितनी भी प्रीमियम जमा की हुई है उसके 105% से कम नहीं होना चाहिए। इन तीन कंडीशन में जो सबसे ज्यादा होगा उसका पेमेंट क्लाइंट को किया जाएगा। तो यहाँ पर यह जो 125% है, अगर आप किसी भी पॉलिसी में कैलकुलेट करके देखेंगे तो लगभग हर पॉलिसियों में 125% का जो पेमेंट होता है यही ज्यादा आता है। तो यह जो 125% अमाउंट आ रहा है ना, इसको ही ASA कहा जाएगा, यानी एक्चुअल सम इंश्योर्ड बोला जाएगा। तो दोस्तों, मैं यह उम्मीद करता हूं कि इस वीडियो में जो यह छोटी सी जानकारी मैंने आपको दी है, यह जानकारी आपके लिए उपयोगी रही होगी। अपनी आने वाली वीडियो में जिसमें कि हम पॉलिसी की इंफॉर्मेशन आपके सामने रखेंगे, उसमें इनकी जहां भी जरूरत समझ में आएगी डिटेल में हम इसके विषय में डिस्कस करेंगे। तो यदि आप इस तरह की जानकारी से अपडेट रहना चाहते हैं, और यही जानकारी नहीं LIC की जो दूसरी भी जानकारियां हैं हमारे चैनल पर पोस्ट होती रहती हैं, तो यदि आप इन सभी तरह की जानकारी से अपडेट रहना चाहते हैं तो इसके लिए आप हमारे YouTube channel Ritesh LIC advisor को सब्सक्राइब कर सकते हैं। और यदि आपने पहले से चैनल को सब्सक्राइब कर रखा है तो उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। दोस्तों, आपने अपना कीमती समय हमें दिया, इसके लिए मैं आपका दिल से आभारी हूँ। इसी के साथ मैं अपने इस वीडियो को समाप्त करता हूँ। धन्यवाद। Thank you very much.